हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं doctor Jyoti Pandey dental clinic से। मैं आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक oil pulling लेके आई हूँ। इस विधि से मुँह के अंदर की प्रॉब्लम जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो मैं एक डेंटिस्ट हूँ, इसलिए मुझे ये बताना ज़रूरी है कि oil pulling की जो विधि है वो कैसे की जाती है, क्या होती है ये oil pulling करने से मुँह में फ़ायदे क्या-क्या होते हैं, किन तरीक़ों से किया जाता है। तो एक एक करके इसको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि oil pulling किसे कहते हैं। oil pulling एक बहुत पुरानी टेक्निक है, एक बहुत पुरानी आयुर्वेदिक की टेक्निक है, जिसको कि तब से किया जाता है जब उस समय हमारे शरीर के लिए और हमारे मुंह के लिए ना तो पर्याप्त दवाइयाँ हुआ करती थी और ना ही सारे व्यवस्थाएं हुआ करती थी। इस विधि के द्वारा मुंह को detoxify किया जाता है, मतलब मुंह के अंदर जो साढ़े तीन सौ प्रकार के जो bacteria या कीटाणु पाए जाते हैं उनको मारने के लिए, उनको किल करने के लिए इस विधि का उपयोग किया जाता था। इस विधि में ऑयल के द्वारा bacteria को पुल किया जाता है, इसीलिए इसको oil pulling कह दिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे मन में ये आता है कि oil pulling करने की विधि क्या-क्या होती है। तो इसकी सामान्यतः चरक संहिता के अनुसार अगर देखें तो इसकी दो विधि होती है, एक गंडूष, दूसरा कवाला। गंडूष विधि में मुंह में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में ऑयल को भर लिया जाता है और उसको होल्ड करके मुंह में रखा जाता है, बिल्कुल इस तरीके से पाँच से दस मिनट के लिए, और बहुत ज़्यादा मैक्सिमम अगर आप कर सकते हैं तो पंद्रह मिनट तक। उसके बाद इसको स्पीड कर दिया जाता है। सेकेंड विधि जो होती है उसको कवाला कहते हैं। इस विधि में छोटा सा एक छोटे स्पून चम्मच भर लेके ऑयल को मुंह में रख के उसको स्क्वीज़ आउट किया जाता है या उसको घुमाया जाता है। जितने भी कीटाणु होते हैं मुंह के वो अच्छे से घुल जाते हैं इस तेल में, और उसके बाद उसको कुछ देर पंद्रह से बीस मिनट तक इसको होल्ड करके रखेंगे और उसके बाद उसको थूक देंगे। ये विधि होती है कवाला की। तीसरा क्वेश्चन ये आता है कि इस विधि को करने के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं, oil pulling के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो oil pulling के मुख्यतः पांच फ़ायदे होते हैं। पहला, ये हमारे मुंह के अंदर जो कीटाणु होते हैं उसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में किल कर देता है। इसी वजह से टूथ डीके की जो प्रॉब्लम होती है, मतलब दांतों में सड़न लगने की जो प्रॉब्लम होती है वो बिल्कुल कम हो जाती है। सेकेंड जो होता है, जिसको भी मुंह में ड्राइनेस महसूस होता है, जिनके सलाइवा बहुत कम क्वांटिटी में बनते हैं, तो उस उनमें ये सलाइवा की क्वांटिटी ज़्यादा होने लगती है। मुंह की जो ड्राइनेस होती है, जिसको कि हम लोग जीरोस्टोमिया भी बोलते हैं, वो लगभग कम होने लगती है। तीसरी है, जितने भी मसूड़े के जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो कम होने लगते हैं, जैसे मसूड़ों में पस बनना, मसूड़ों से खून आना, क्योंकि ये प्लाक का जो एक्यूमुलेशन है उसको ये कम कर देता है। नेक्स्ट ये होता है कि जितने भी लिम्फेटिक जो डिजीजेज होती हैं वो भी कम हो जाती हैं।
अगर किसी को बहुत ज़्यादा महक बनती है या बैड ब्रीथ या हेलिटोसिस की प्रॉब्लम होती है तो वो उसको भी कम कर देता है। आइए अब हम ये जानते हैं कि oil pulling किस ऑयल से किया जाता है। तो आयुर्वेदिक के हिसाब से ऐसा बोला जाता है कि oil pulling कोई भी तेल से किया जा सकता है, बस वो ऑर्गेनिक होना चाहिए और कोल्ड प्रेस्ड होना चाहिए। किया जाने वाला जो तेल होता है वो होता है coconut oil, मतलब नारियल का तेल, क्योंकि इसमें कोई भी स्मेल नहीं होती, इस वजह से लोग इसको करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। लेकिन इसके अलावा भी sesame ऑयल मतलब तिल का तेल, olive ऑयल जैतून का तेल, या फिर घर का बना हुआ कोई भी मस्टर्ड ऑयल, या फिर चरक संहिता के हिसाब से आप घी के द्वारा भी इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि oil pulling किस तरीके से किया जाता है, इसके करने के क्या तरीके हैं। तो सबसे पहले जब आप सुपर एम्प्टी स्टमक होते हैं, खाली पेट होते हैं, तब इस विधि का उपयोग किया जाता है। इसमें एक छोटे चम्मच तेल को मुंह में ले लिया जाता है और उसको स्क्वीज़ आउट किया जाता है, पूरे दांतों के बीच से, मसूड़ों के बीच से तेल को निकाला जाता है। ये धीरे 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 इसको पाँच मिनट, आठ मिनट, दस मिनट तक इसको ऐसे ही करते रहते हैं। जब बीच में कभी दर्द होने लगता है तो रोक दिया जाता है, उसके बाद फिर से किया जाता है। जब आप ऐसा करते हैं तो चूँकि तेल में यह लिपिड होती है, वो लिपिड हमारे सलाइवा के साथ एक्यूमुलेट हो जाएंगे और वो उसको विस्कस या फिर उसको पतला कर देंगे या फिर सफ़ेद कलर के कर देंगे। तो वो कंडीशन होता है कि उस तेल को स्पीड कर दिया जाए, उसे थूक दिया जाए। कभी भी oil pulling जब आप करते हैं तो oil pulling करने के थोड़े देर के बाद गुनगुने पानी से आप अच्छे से मुंह की सफाई कर लीजिए। उसके बाद जैसे आप प्रॉपर ब्रशिंग करते हैं वैसे आप ब्रश करके अपने मुंह को साफ़ कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि क्या oil pulling करने के कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं? तो जी हाँ, इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। ये आयुर्वेदिक विधि है, पर कुछ लोगों में जिनको कि टीएमजे जॉइंट मतलब ये वाले यहाँ की जो हड्डी होती है उसमें अगर दर्द हो तो ये विधि करने के लिए उन्हें मना किया जाता है। कभी भी oil pulling करने के बाद अगर आपके मुंह में किसी भी प्रकार की कोई एलर्जी, रेडनेस कुछ देखने को मिलता है तो oil pulling आप उसी समय बंद कर दीजिए। या किसी भी पेशेंट में मसल्स टेंडरनेस की प्रॉब्लम है तो भी oil pulling को मना किया जाता है। और इसमें सबसे ज़्यादा सावधानी की बात ये होती है कि जब भी आप oil pulling करते हैं तो गलती से भी उस ऑयल को निगलने की गलती मत कीजिएगा, क्योंकि उससे जितने भी bacteria हमारे मुंह के होते हैं, जो ख़राब bacteria है वो पेट में चले जाएंगे और इससे अलग ही नुकसान आपको देखने को मिल सकते हैं। सबसे लास्ट क्वेश्चन ये है कि क्या oil pulling जब हम लोग कर लिए, ओरल हाइजीन तो मेंटेन हो गया, तो क्या ब्रश करने की ज़रूरत है या फिर फ्लॉशिंग करने की ज़रूरत है या माउथ वॉश करना ज़रूरी है क्या? तो बिल्कुल आपको ज़रूरी है। आप जिस तरीके से अपना ओरल हाइजीन मेंटेन करते थे वो आप बिल्कुल करते रहेंगे। अगर आप प्रॉपर ब्रश नहीं करेंगे, फ्लॉशिंग नहीं करेंगे, माउथ वॉश यूज़ नहीं करेंगे तो आप में सिर्फ ये oil pulling करने से फ़ायदे नज़र नहीं आएंगे। तो आप ये करते रहिएगा। ये डेंटिस्ट रिकमेंडेड नहीं होता है oil pulling, लेकिन ये इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदे हमारे ayurveda में हैं। इस वजह से मैंने आपके साथ ये टॉपिक को डिस्कस किया है। इसको करने से हमारे मसल्स जो हैं वो स्ट्रांग होते हैं, स्किन ग्लो करता है, हेयर ग्लो करता है और भी बहुत सारे फ़ायदा हैं जो ये देखने को इसमें मिलते हैं। तो ये एक बेसिक एक्सरसाइज की तरह आप इस हैबिट्स को भी अपना सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपको dental चेकअप की ज़रूरत पड़ती रहती है समय समय पे, आप वो करते रहेंगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सब लोग इसके फ़ायदे को समझ सकें। और प्लीज़ अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर पुराने हैं तो thank you so much for your motivation. मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ have fun guys, take care, bye bye.